नमस्कार साथियों, आशा करता हूं सभी लोग मस्त शानदार जिंदाबाद होंगे। आज हम भारतीय संविधान का, Indian polity का एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक पढ़ने के लिए जा रहे हैं। मैं दावे के साथ कह सकता हूं, आप किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हो, विशेष करके आर ओ ई आर ओ का एग्जाम आप लगाना जा रहे हो, इस बार पीसीएस लगाना जा रहे चाहते हो और यूपी पुलिस का आप एग्जाम दे रहे हो, एसएससी सीजीएल का एग्जाम दे रहे हो, एसएससी एमटीएस का एग्जाम दे रहे हो, एसएससी जीडी का एग्जाम दे रहे हो, तो मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि यहां से, इस टॉपिक से, इस टॉपिक का नाम है भारत के राष्ट्रपति, इस टॉपिक से हर एग्जाम में एक या दो क्वेश्चन बनते हैं। यद्यपि इस सीरीज में मैंने 75 क्वेश्चन लिए हैं और मैंने वही क्वेश्चन को शामिल किया है जो एग्जाम में बार-बार बने हैं और इनकी आने की प्रबल संभावना है। इसमें मैं अधिकांशतः एमसीक्यू कुछ थ्योरी बताता चलूंगा आपको, ठीक है। यद्यपि राष्ट्रपति संबंधी जो थ्योरी का जो चैप्टर है वो अलग सेशन लेकर के आऊंगा, जिसमें राष्ट्रपति की सारी शक्ति यहाँ राष्ट्रपति में सब कुछ वर्णन करके बता दूंगा उसमें, ठीक है मित्र। बट इसमें आप एमसीक्यू देखेंगे, कुछ पार्ट थ्योरी का देखेंगे मित्र। और मैं फिर आपसे कहूंगा ये सेशन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। कॉपी और पेंसिल लेकर के बैठें और जो क्वेश्चन आपको उचित लगे, जो नहीं आ रहा है उसे नोट जरूर करते जाएं, जो एग्जाम टाइम में आपको बहुत लाभदायक सिद्ध होगा, एक कैप्सूल का कार्य करेगा, ये मेरी आशा है मित्र। टॉपिक का नाम है भारत के राष्ट्रपति। इस समय आप जो चित्र में देख रहे हैं, ये इमेज में, ये भारत की महिला राष्ट्रपति हैं और ये दूसरे नंबर की राष्ट्रपति, इनका नाम द्रौपदी मुर्मू है। वर्तमान समय पूछा जाए कि वर्तमान समय में भारत की राष्ट्रपति कौन है, तो बताइए द्रौपदी मुर्मू है। और ये दूसरी महिला राष्ट्रपति हैं। यद्यपि ये आदिवासी पहली महिला राष्ट्रपति हैं, लेकिन दूसरे नंबर की महिला राष्ट्रपति हैं। इसके साथ साथ सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट ये निकल के आता है कि ये पंद्रहवें नंबर की राष्ट्रपति हैं। कौन से नंबर की है भाई? भाई मेरे तो बता सकते हैं पंद्रहवें नंबर की राष्ट्रपति हैं। इस बात को भी ध्यान रखेंगे। झारखंड राज्य से बिलोंग करती हैं ये। इस सीरीज को हमेशा ध्यान रखेंगे, पंद्रहवें नंबर की राष्ट्रपति हैं। तो मित्र आइए बगैर देरी के हम चलते हैं अपने सेशन की ओर। लेकिन मेरी आपसे एक छोटी सी गुजारिश है मित्र कि आप सेशन पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, घंटी बजा के ऑल पे सेलेक्ट कर लेना। आपको बताना चाहता हूं मैं जीएस के सारे विषय, चाहे हिस्ट्री हुआ, ज्योग्राफी हुआ, पॉलिटी हुआ, इकोनॉमिक्स हुआ, जनरल साइंस हुई, जैसे विषयों को बिल्कुल फ्री पढ़ाता हूं इसी प्लेटफॉर्म पर। और करंट अफेयर आपको गिफ्ट में देता हूं। सुबह आठ बजे करंट अफेयर क्लास आ जाती है मित्र। चैनल सब्सक्राइब कर लें, घंटी बजा के ऑल पे सेलेक्ट कर लेंगे तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सकेगा। आप बहुत इसका लाभ उठा सकते हैं। और कॉपी पेंसिल जरूर लेकर बैठिए और एक बेहतरीन नोट्स बनाते जाइए मित्र। सेशन अच्छा लगे तो लाइक जरूर करिए। भाई मानते हैं तो ईमानदारी से, दिल से भाई मानते हैं मुझे, तो आप इस सेशन को पांच दोस्तों के साथ जरूर शेयर करेंगे। और जिस क्वेश्चन का आंसर पूछूं, कमेंट सेक्शन खुला हुआ, आप मुझे बता सकते हैं। ये आप राष्ट्रपति भवन देख रहे हैं, क्या देख रहे हैं? राष्ट्रपति भवन देख रहे हैं। चलो इसके बारे में थोड़ा सा बता देता हूं। ये राष्ट्रपति भवन है मित्र, ये दिल्ली, नई दिल्ली में स्थित है, नई दिल्ली में स्थित है, इस बात को ध्यान रखना।
और ये रायसीन पहाड़ी पर है। कि पूछा जाए किस पहाड़ी पर स्थित है तो बताइए, यह रायसीन पहाड़ी पर स्थित है, पहाड़ी पर स्थित है। और रायसीन पहाड़ियां हैं मित्र, रायसीन पहाड़ियां हैं वो दिल्ली में स्थित हैं, इन्हें दिल्ली की पहाड़ियां भी कहा जाता है। और यह जो रायसीन पहाड़ियां हैं वो अरावली पर्वत श्रेणी का, पर्वत श्रेणी का पार्ट है मित्र। अरावली पर्वत श्रेणी का पार्ट है जो दिल्ली से निकल करके, कहां से? दिल्ली से निकल करके गुजरात तक की दूरी तय करती है, लगभग 880 किलोमीटर की दूरी तय करती है मित्र। ठीक है, अरावली पर्वत श्रृंखला, हालांकि वो अलग चैप्टर है, वो बता दूंगा मैं। और विश्व की सबसे प्राचीन पर्वत श्रृंखला अरावली श्रृंखला है। तो ये कुछ फैक्ट थे, मैंने आपको बताया। जितने भी विदेशी गेस्ट होते हैं, मेहमान होते हैं, सब राष्ट्रपति भवन में क्या किए जाते हैं, ठहराए जाते हैं मित्र। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे दिया हुआ है, पूछा यह गया है, जो आपके सामने क्वेश्चन है इसमें पूछा यह गया है कि जो भारत के राष्ट्रपति की तुलना निम्नलिखित में से किससे करना सर्वाधिक उचित है। तो यहां पर कुछ बेसिक बातें आपको बताना चाहता हूं। जो राष्ट्रपति है, जो भारत का जो राष्ट्रपति होता है वो संसद का, किसका मित्र? संसद का अभिन्न अंग होता है। क्या होता है? अंग होता है। सबसे पहले जो राष्ट्रपति का वर्णन है, वो उस राष्ट्रपति शब्द का वर्णन है वो भारतीय संविधान के अनुच्छेद 52 में वर्णन है इनका। अनुच्छेद 52 में राष्ट्रपति का वर्णन किया गया है। और जो राष्ट्रपति होता है वो संसद का अभिन्न अंग होता है, क्योंकि आपको पता है संसद के कितने अंग हैं? संसद के 3 अंग होते हैं। कितने? 3 अंग होते हैं पार्लियामेंट के, आप लोग याद रखना। अच्छा, जो संसद शब्द है इसका वर्णन किस आर्टिकल में है तो बताइएगा 79, 79 में संसद शब्द का वर्णन किया गया, 79 अनुच्छेद मित्र। अच्छा, एक एक तो मैंने बता दिया, एक, एक अंग आपका कौन सा है? राष्ट्रपति। दूसरा जो अंग होता है उसे राज्यसभा कहते हैं। क्या कहते हैं? राज्यसभा कहते हैं। राज्यसभा का वर्णन भारतीय संविधान के आर्टिकल 80 के तहत है। ये आर्टिकल लिख रहा हूं मैं। और जो लोकसभा है, लोकसभा का वर्णन भाई किसमें है? तो 81 में है, 81 आर्टिकल में। इस बात को ध्यान रखेंगे। तो संसद के तीनों पार्ट को मेरे बारे, के बारे में मैंने बता दिया। राष्ट्रपति का वर्णन 52 के तहत है, संसद का वर्णन 79 के तहत है, राज्यसभा का वर्णन 80 के तहत है, लोकसभा का 81 के तहत है। ये कुछ अलग से फैक्ट थे, इन्हें मैंने बताने का प्रयास किया। अब तक टोटल 15 राष्ट्रपति चुने जा चुके हैं, जो वर्तमान समय में आप देखते हैं द्रौपदी मुर्मू, मुर्मू, ये पंद्रहवें नंबर की राष्ट्रपति है, ठीक है, पंद्रहवें नंबर की क्या है? राष्ट्रपति। अब हम लोग अपने क्वेश्चन पर जाते हैं। तो भारत के राष्ट्रपति की तुलना करना सबसे अच्छा किससे बेटर, किस देश के राष्ट्राध्यक्ष से बेटर है? तो ध्यान रखना, ब्रिटेन का जो सम्राट होता है, ब्रिटेन का, ब्रिटेन का सम्राट से करना सबसे बेस्ट है। यद्यप राष्ट्रपति का पद यूएसए से लिया गया है, लेकिन तुलना की जाएगी तो ब्रिटेन के सम्राट से सर्वाधिक उचित रहेगी। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, भारत में कार्यपालिका का अध्यक्ष कौन होता है? कार्यपालिका मतलब जितने भी कार्य किए जाते हैं कार्यपालिका द्वारा, उनका अध्यक्ष कौन होता है, किसके माध्यम से किए जाते हैं और उन पर साइन कौन करता है फाइनल में। तो ध्यान रखना, भारत में कार्यपालिका का पदेन अध्यक्ष कौन होता है? राष्ट्रपति होता है। कौन होता है? राष्ट्रपति होता है। आप लोग याद रख सकते हैं, कार्यपालिका का प्रमुख अध्यक्ष कौन होता है? तो राष्ट्रपति होता है। अगला है, संघ की कार्यपालिका शक्ति किसमें निहित है? संघ की जो कार्यपालिका शक्ति होती है वो किसमें निहित होती है? तो प्रधान मंत्रिमंडल, मंत्रिमंडल प्लस प्रधानमंत्री, पीएम बोलते हैं, इनकी जो शक्तियां हैं वो राष्ट्रपति में निहित है। ठीक है, जो कार्यपालिका की शक्ति है किसमें निहित है? तो बता सकते हैं राष्ट्रपति में। भारत का राष्ट्रपति है कौन है? तो राज्य का प्रधान होता है। मोस्टली भारत एक जो कॉमनवेल्थ कंट्री होती है उसके उसमें देखा जाए भारत एक स्टेट है, राज्य है, तो राज्य का प्रधान होता है। कौन होता है? राज्य का प्रधान होता है। आप लोग याद रखना, हम लोग ए ऑप्शन की ओर जाएंगे बच्चा। अगला, भारतीय संविधान के अनुसार देश का प्रथम नागरिक कौन है? अगर देखा जाए तो भारत का फर्स्ट नागरिक कौन होता है? यद्यप नागरिक तो आप भी हैं, लेकिन प्रथम नागरिक कौन होता है? तो राष्ट्रपति जी होते हैं। कौन होते हैं? राष्ट्रपति जी होते हैं। देश का प्रथम नागरिक कौन होता है? तो बताइए, राष्ट्रपति जी होते हैं। अगला है, भारतीय संविधान का के अनुसार देश की तीनों सेनाओं, चाहे जल सेना हुई, थल सेना हुई या वायु सेना हुई, इन तीनों का कमांडेंट कौन होता है? प्रमुख कौन होता है? सुप्रीम कमांडेंट कौन होता है या अध्यक्ष कौन होता है? तो आज के बाद बता ली जाएंगे कि राष्ट्रपति जी होते हैं। कौन होते हैं? राष्ट्रपति जी होते हैं। मित्र बिल्कुल नहीं भूलेंगे, ये क्वेश्चन आए हुए हैं, हर बार एग्जाम में आए हुए हैं। फिर भी कहूंगा, आप भारतवर्ष के किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हो तो ये क्वेश्चन मित्र बनते हैं, इस टॉपिक से बनते ही बनते हैं भाई। भारत के राष्ट्रपति के लिए कौन सी आवश्यक योग्यता नहीं है? जो भारत के राष्ट्रपति आप जब पढ़ेंगे थ्योरी के अकॉर्डिंग तो आप पाएंगे भारत के राष्ट्रपति के पद के लिए निर्वाचित होने के लिए कुछ योग्यता और शर्तें होती हैं। जैसे वो भारत का नागरिक हो, सबसे पहली बात यह है, विदेशी नहीं होना चाहिए, और उसने 35 वर्ष की आयु पूरी कर ली हो। 35 वर्ष से कम व्यक्ति को राष्ट्रपति का चुनाव नहीं लड़ना, लड़ सकता है। उसमें लोकसभा के सदस्य के लिए निर्धारित सभी योग्यता हो, या वह संसद के किसी भी सदन का सदस्य हो। तो उसमें लोकसभा के सदस्यों के लिए निर्धारित सभी योग्यता हो, ये भी तो, ये तो जरूरी है, लेकिन वह संसद के किसी भी सदन का सदस्य हो या नहीं हो, इससे फर्क नहीं पड़ता है। इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? डी हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा मेरे भाई? डी हो जाएगा। डी इसका बिल्कुल राइट आंसर है। आगे क्वेश्चन ध्यान दीजिए, एक व्यक्ति राष्ट्रपति के पद के लिए अधिकतम कितनी बार चुनाव लड़ सकता है या निर्वाचित हो सकता है? तो भारतीय संविधान में, भारतीय संविधान वेत्ताओं ने संविधान को इस तरह बनाया है कि भारत का जो राष्ट्रपति है वो अपनी मन मर्जी के अकॉर्डिंग कितनी भी बार, उसमें डिसाइड नहीं है, एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, मतलब एक से अधिक बार, कितनी बार वो चुनाव लड़ सकता है या राष्ट्रपति बन सकता है। तो इसके लिए कोई सीमा नहीं है मित्र, ठीक है, इसके लिए कोई सीमा नहीं है। हम लोग डी ऑप्शन पे जाएंगे, डी ऑप्शन पे जाएंगे, आप लोग याद रख सकते हैं। अगला क्वेश्चन बेहतरीन क्वेश्चन है आपके, पूछा गया राष्ट्रपति का निर्वाचन किस प्रकार से होता है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन पूछा गया है हर हर बार परीक्षा में। तो राष्ट्रपति का आप से मैं क्वेश्चन पूछता हूं, आप शायद मेरे अनुमान यह है कि आपने जो 18 साल की उम्र है उसे पार कर लिया होगा, क्या कभी आपने राष्ट्रपति के लिए वोट डाला है? या अपने जो फादर हैं उनसे पूछ के देखिए क्या उन्होंने कभी भी राष्ट्रपति पद के लिए वोट डाला है? अगर वो भी ना बता पाए तो अपने जो ग्रैंडफादर हैं, दादा या दादी, उनको पूछिए क्या बाबा दादी आपने राष्ट्रपति जी को चुनाव होता है कब, क्या उनके लिए वोट डाला है? नहीं डाला है। पहली बात तो यह निकल के आई आ गई कि राष्ट्रपति का इलेक्शन आम जनता द्वारा नहीं होता है, पहली बात निकल के आ गई। तो कैसे होता है? डायरेक्ट तरीके से नहीं होता है। तो कैसे होता है? तो इनडायरेक्ट तरीके से होता है भाई। कैसा होता है? इनडायरेक्ट तरीके से होता है, अप्रत्यक्ष रूप से होता है। कैसे होता है? अप्रत्यक्ष रूप से होता है। बिल्कुल समझ में आ रहा होगा मेरे भाई, इसका बी ऑप्शन बिल्कुल राइट सही है। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रपति पद के निर्वाचन हेतु कौन सी पद्धति अपनाई जाती है? देखिए ये तो आपको क्लियर हो गया कि इनडायरेक्ट तरीके से होता है, डायरेक्ट तरीके से नहीं होता है, लेकिन इसके लिए कौन सी पद्धति अपनाती है, अपनाई जाती है, किस तरीके से इसका चुनाव होता है? तो यहां पर मैं छोटी सी एक बात बताऊंगा। यहां पर जो राष्ट्रपति का चुनाव होता है मेरे भाई, उसमें कौन-कौन भाग लेते हैं? सबसे पहले ये देखिए भाग कौन-कौन लेते हैं, भाग कौन-कौन, कौन-कौन व्यक्ति वोट डालता है, ठीक है। तो ध्यान रखना, संसद, संसद के जो संसद में लोकसभा प्लस राज्यसभा प्लस और देखेंगे राज्यों की विधानसभा, राज्यों की विधानसभा, विधानसभा। लेकिन मेरा आपसे क्वेश्चन रहेगा मेरे भाई, आपको उसका आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में देना ही देना है। भारत में कौन-कौन से केंद्र शासित प्रदेश हैं, कौन से यूटी हैं, कौन है यूटी मतलब केंद्र शासित प्रदेश हैं, यूनाइटेड टेरिटरी हैं, जो राष्ट्रपति के चुनाव में, राष्ट्रपति के चुनाव में भाग लेते हैं। ये आपको मुझे इसका क्वेश्चन मैं आपसे पूछता हूं, उसका आंसर मुझे आप लोगों से चाहिए। तो देखो, भाग तो ये लेते हैं लोकसभा के सदस्य, राज्यसभा के सदस्य और राज्यों की विधानसभाओं के सदस्य, ये लोग भाग लेते हैं, ठीक है। और राष्ट्रपति में जो यूटी होते हैं, यूटी कौन कौन सा यूटी है जिसके जो मेंबर होते हैं वो भाग लेते हैं, आप मुझे बताइए। लेकिन अप्रत्यक्ष रूप से चुनाव होता है, लेकिन चुनाव में जो प्रक्रिया अपनाई जाती है, जो पद्धति अपनाई जाती है, वो समानुपात प्रतिनिधित्व एकल संक्रमण पद्धति द्वारा होता है मित्र। इस फैक्ट को आप जरूर याद कर ले जाएंगे। समानुपात प्रतिनिधित्व एकल संक्रमण मत पद्धति द्वारा होता है। ये क्या होती है, कैसे होती है, इसके बारे में मैं अलग से सेशन बनाऊंगा थ्योरी वाला, उसमें आपको सारी बातें क्लियर करके चलूंगा, चिंता न करें। अभी केवल मैं आपको एमसीक्यू करा रहा हूं। आगे ध्यान दीजिए, राष्ट्रपति के पद के चुनाव संबंधी विवादों को किस निर्देश, किसके निर्देशन किया जाता है? मतलब अगर राष्ट्रपति के चुनाव में किसी प्रकार का झोल हो जाता है, विवाद उत्पन्न हो जाता है, विपक्ष मानने के लिए तैयार नहीं होता है, वो कहता है धांधली हुई है, तो ऐसी कंडीशन में राष्ट्रपति का चुनाव जो है उसे हम सुप्रीम कोर्ट में, सर्वोच्च न्यायालय में क्या कर सकते हैं, चुनौती दे सकते हैं। क्या कर सकते हैं, उच्चतम न्यायालय में, सुप्रीम कोर्ट में क्या कर सकते हैं, ले जा सकते हैं, चुनौती दे सकते हैं मेरे भाई। आगे ध्यान दीजिए, राष्ट्रपति के चुनाव के लिए प्रस्ताव एवं अनुमोदन की कम से कम कितनी संख्या होनी चाहिए, कितनी संख्या होनी चाहिए? तो इस संख्या को याद रखना, 50 प्लस 50 होनी चाहिए, 50 प्लस 50 होनी चाहिए, इस बात को ध्यान रखना मित्र, ठीक है। सी ऑप्शन की ओर जाएंगे। आगे ध्यान दीजिए, भारत का राष्ट्रपति निर्वाचित होने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी बात अयोग्यता मानी जाएगी, यह पूछा गया है। अयोग्य मानी जाएगी मतलब सही नहीं है, कौन सी बात अयोग्य है, सही नहीं है, आपकी भाषा में सही नहीं है, सही नहीं है, यह बात है। सुन लिया, यह बात है। तो ध्यान दीजिए, भारत का नागरिक होना बहुत जरूरी है। 35 वर्ष की आयु पूरी कर चुका हूं, बता चुका हूं। लोकसभा का सदस्य निर्वाचित होने की अर्हता, योग्यता होनी चाहिए उसके अंदर। कोई लाभ का पद ग्रहण ये किए हुए हो, मतलब ये नहीं हो सकता। ऐसा व्यक्ति जो सरकारी नौकरी करता है, किसी भी डिपार्टमेंट के पद पर है, कार्य तैनात है और वो राष्ट्रपति के लिए चुनाव लड़ता है, तो सबसे पहले उसे चुनाव, उस पद से क्या करना पड़ेगा, त्याग पद देना पड़ेगा। ये इस क्वेश्चन का डी बिल्कुल राइट आंसर है। कोई लाभ का पद उसे ग्रहण नहीं करना सकता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, भारत में राष्ट्रपति का चुनाव किस पद्धति द्वारा होता है? तो मैंने अभी आपको बताया था कि एकल हस्तांतरित मत पद्धति द्वारा होता है, एकल हस्तांतरित मत पद्धति द्वारा होता है, आप लोग याद रखना, ठीक है। आगे ध्यान दीजिए, अगला क्वेश्चन, राष्ट्रपति का पद का चुनाव किस चुनाव किसके द्वारा संचालित किया जाता है, यह पूछा गया है कि राष्ट्रपति का जो चुनाव होता है मित्र, वह कौन, उसको कराता कौन है, यह पूछा गया है। तो ध्यान रखना मित्र, इसको कौन कराता है? इलेक्शन कमीशन कराता है। कौन कराता है? इलेक्शन कमीशन करता, कराता है, इलेक्शन कमीशन कराता है। अच्छा, इलेक्शन कमीशन के बारे में आपको थोड़ा सा बताऊं, भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद है, अनुच्छेद 324 से लेकर के 329 तक आपके इलेक्शन कमीशन का वर्णन किया गया है, इसके कार्यों का, इसमें जो सदस्य होते हैं उनका। अच्छा, सदस्य कितने हैं इस समय इलेक्शन कमीशन में? जो इलेक्शन कमीशन है इसमें सदस्य कितने हैं? तो ध्यान रखेंगे टोटल 3 मेंबर है इसमें। एक इसमें मुख्य होता है, चीफ इलेक्शन कमीशन एक होता है, ठीक है, एक होता है। जो एक इसमें वर्तमान समय में कौन है तो बताइए, राजीव कुमार जी हैं, राजीव कुमार जो चीफ इलेक्शन ऑफ इंडिया हैं, chief election commission of India हैं राजीव कुमार। दो अन्य सदस्य और हैं बेटा, दो अन्य सदस्य कौन कौन से हैं? तो एक हैं आपके विष्णु कुमार हैं, इस तरीके से कुछ नाम है, और दूसरे हैं सुखविंदर सिंह, सुखविंदर सिंह से हैं, ठीक है, ये 3 मेंबर हैं इसमें, ठीक है बच्चा। तो राष्ट्रपति का जो चुनाव कौन कराता है? तो इलेक्शन कमीशन कराता है। अच्छा, आप, आप लोग ये बताएंगे जो इलेक्शन कमीशन है वो किस किस के चुनाव कराता है? राष्ट्रपति कराता है, उपराष्ट्रपति कराता है, लोकसभा कराता है, राज्यसभा कराता है, और राज्यों की जो विधानसभाएं होती है मित्र, राज्यों की जो विधानसभाएं होती हैं उसका चुनाव कराता है, और इसके अतिरिक्त कोई चुनाव नहीं कराता। लेकिन आपने सुना होगा जो ग्राम पंचायतों में जो पंचायतों के चुनाव होते हैं, जो पंचायतों के चुनाव होते हैं उन्हें कौन कराता है? तो राज्य इलेक्शन कमीशन कराता है, राज्य निर्वाचन आयोग कराता है, आप लोग याद रखना, ठीक है भाई। इस क्वेश्चन के सी ऑप्शन की ओर बच्चा जाएंगे। आगे क्वेश्चन दिया हुआ है, भारत में किसके चुनाव में आनुपातिक प्रतिनिधित्व चुनाव प्रणाली अपनाई जाती है? तो मैंने आपको जस्ट भी बताया था, राष्ट्रपति के चुनाव में आनुपातिक प्रतिनिधित्व एकल संक्रमण मतपत्र द्वारा अप्रत्यक्ष रूप से चुनाव होता है। ये सारे फैक्ट हैं जो आपको याद रखने, इसमें एक एक शब्द आपको याद रखना पड़ेगा। आगे ध्यान दीजिए, राष्ट्रपति चुनाव संबंधी मामले किसके पास भेजे जाते हैं? तो सुप्रीम कोर्ट के पास भेजे जाते हैं। किसके पास? सुप्रीम कोर्ट के पास भेजे जाते हैं। सी ऑप्शन की ओर जाएंगे, इसे उच्च न्यायालय कहा जाता है, उच्च न्यायालय कहा जाता है। अगला है, किस अनुच्छेद के तहत के तहत राष्ट्रपति तथा उपराष्ट्रपति के निर्वाचन संबंधी विवाद का निर्णय उच्च न्यायालय द्वारा करने का प्रावधान संविधान में दिया गया है, यह पूछा गया है। तो आप लोग याद रखना, अगर राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति में चुनाव में किसी प्रकार के विवाद उत्पन्न हो जाता है तो उसमें कोर्ट में हम उसे लेके जाते हैं सुप्रीम कोर्ट में। तो ये जो प्रक्रिया है वो भारतीय संविधान के आर्टिकल 71 में आती है मित्र, किसमें? 71 में आती है, आप लोग याद रखना। किसमें आती है? 71 के तहत हम उसे सुप्रीम कोर्ट में क्या कर सकते हैं, चुनौती दे सकते हैं उस इलेक्शन को, उसको चुनाव को मित्र।
आगे ध्यान दीजिए, राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार को चुनाव प्रचार हेतु तो कितना समय दिया जाता है? फैक्ट अच्छा है मित्र, अभी तक पूछा नहीं गया है, लेकिन हो सकता है ये पूछा जाए। राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार को चुनाव प्रचार हेतु कितना समय मिलता है? तो ध्यान रखना दो सप्ताह मिलते हैं मेरे भाई। कितने? दो सप्ताह मतलब चौदह दिन। कितने? चौदह दिन मिलते हैं, ध्यान रखना। दो सप्ताह मतलब चौदह दिन मिलते हैं। बी ऑप्शन की ओर जाएंगे। भारत के राष्ट्रपति का चुनाव कितने वर्षों के लिए होता है? मतलब उसका राष्ट्रपति का जो कार्यकाल है वो कितने समय के लिए होता है? सीधी सी बात ये है, इसने घुमा के उंगली घुमा, घुमाकर कान पकड़ा है, डायरेक्ट तरीके से नहीं पकड़ा। लेकिन मैं आपको बता रहा हूं, राष्ट्रपति इसमें पूछा यह गया है राष्ट्रपति का कार्यकाल कितना वर्ष है, तो ध्यान रखना राष्ट्रपति का जो कार्यकाल है मेरे भाई वो पांच वर्ष है मेरे चाचा। कितना है? पांच वर्ष है my Lord, ध्यान रखना आप लोग। अगला क्वेश्चन बेहतरीन क्वेश्चन है, आप लोग इसे याद रखना। किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति अपने पद ग्रहण करने की तिथि से पांच वर्ष की अवधि तक अपने पद पर बना रहेगा? यह फैक्ट दिया हुआ है, बताइए राष्ट्रपति अपने पद पर कब तक बना रहेगा? पांच वर्ष की अवधि तक बना रहेगा। इसका वर्णन किसमें? आर्टिकल छप्पन में है। किसमें? छप्पन में, आप लोग याद रखिए। छप्पन आर्टिकल के तहत यह बताया गया है कि अपने पद ग्रहण करने की तिथि से राष्ट्रपति पांच साल तक कार्यरत रहेंगे, पदग्रस्त पद पर आसीन रहेंगे मित्र, यह बताया गया है। अगला है भारत का राष्ट्रपति किसका अभिन्न अंग है? तो मैंने जस्ट बताया था पार्लियामेंट का है, संसद का है भाई। भारत के राष्ट्रपति को उसके पद से डॉट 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 के द्वारा हटाया जा सकता है। मतलब किसके द्वारा हटाया जा सकता है राष्ट्रपति को उसके पद से? किस मतलब किसके माध्यम से हटाया? क्या आप हटा सकते हो? क्या आपके परिवार के मेंबर हटा सकते हैं? आपके चच्चा दद्दा बब्बा हटा सकते हैं? नहीं हटा सकते। कौन हटा सकता है मित्र? तो पार्लियामेंट हटा सकती है। कौन हटा सकती है? संसद हटा सकती है। और संसद को हटाने का अधिकार है वो आरटी अनुच्छेद इकसठ के तहत है। अनुच्छेद इकसठ के तहत संसद क्या कर सकती है? राष्ट्रपति को हटा सकती है। हटाने के लिए एक सिस्टम अपनाया गया है, इसे महाभियोग प्रक्रिया कहा जाता है। महाभियोग प्रक्रिया। और ये महाभियोग है मित्र, ये राष्ट्रपति पे लगाया जाता है। और ये जो महाभियोग है अनुच्छेद इकसठ के तहत वर्णन है इसका, और यह व्यवस्था अमेरिका के संविधान से ली गई है। अमेरिका मतलब यूएसए, यूएसए के संविधान से ली गई। ठीक है भाई, अमेरिका के संविधान से इस व्यवस्था को लिया गया है। तो महाभियोग प्रक्रिया द्वारा संसद द्वारा इसे हटाया जा सकता है। संसद क्या करती है? सबसे पहले प्रस्ताव लेकर के आती है, मतों से पारित होता है और इस प्रक्रिया को महाभियोग प्रक्रिया कहा जाता है। लेकिन राष्ट्रपति को इसके लिए चौदह दिन पहले, क्या चौदह दिन पहले सूचना देनी पड़ती है, और उस चौदह दिन पहले ही इस बीच में राष्ट्रपति अपना प्रस्ताव पक्ष भी रख सकते हैं, कोई वकील भी कर सकते हैं। राष्ट्रपति को यह राइट है।
आगे ध्यान दीजिए, भारत के राष्ट्रपति को पद से हटाने की प्रक्रिया क्या है, यह पूछा गया है। तो संसद में महाभियोग है मित्र, किसमें? संसद में महाभियोग है, आप लोग समझ जाना जो मैंने जस्ट अभी आपको बताया, ठीक है। राष्ट्रपति पद पर महाभियोग किस आधार पर लगाया जा सकता है? राष्ट्रपति पर, जैसे आपको लगता है कि राष्ट्रपति खराब हैं, स्त्री है, पुरुष हैं, या ये इस तरीके से हैं, ठीक है, तो क्या आप राष्ट्रपति को हटा सकते हो? नहीं, उसको हटाने की प्रक्रिया होती है। और मेन फैक्टर में ये आता है, अगर भारत के जो राष्ट्रपति होते हैं वो संविधान का ठीक से पालन न करें, उनके जो नियम हैं, रूल्स हैं संविधान के, उसके अकॉर्डिंग न चलें, अपनी तानाशाही सिस्टम लेकर के आए, तो राष्ट्रपति को महाभियोग प्रक्रिया द्वारा क्या किया जा सकता है, हटाया जा सकता है। तो मेन फैक्ट क्या है, संविधान का अतिक्रमण करने पर, अतिक्रमण करने पर उन्हें हटाया जा सकता है। संविधान का अतिक्रमण अतिक्रमण करने पर राष्ट्रपति जी को क्या कर सकते हैं, हटा सकते हैं भाई, ठीक है, महाभियोग प्रक्रिया द्वारा। राष्ट्रपति पर महाभियोग प्रक्रिया किस देश के संविधान से ली गई है? तो मेरे भाई, मेरे दोस्त, मेरे साथी, मैंने अभी आपको बताया अमेरिका के संविधान से ली गई। ध्यान रखना मित्र, आप लोग एसएससी का कोई भी एग्जाम देते हैं, कोई भी एग्जाम देते हैं, पीसीएस का, राज्य लोक सेवा आयोग का कोई, आप कोई भी एग्जाम देते हैं, तो यहां से क्वेश्चन आना है। और उत्तर प्रदेश की अगर आप, आप तैयारी कर रहे हैं तो मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि यहां से एक या दो क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिल जाएगा। आगे ध्यान दीजिए, पूछा गया भारत की दूसरी महिला और पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति कौन बनी है? तो सबको पता है, अब मैंने आपको बताया था द्रौपदी मुर्मू है और ये पंद्रहवें नंबर की राष्ट्रपति है, ठीक है। पहली महिला राष्ट्रपति कौन थी? तो प्रतिभा प्रतिभा देवी सिंह पाटिल थी। कौन थी? ये प्रतिभा देवी सिंह पाटिल कौन थी? पहली महिला राष्ट्रपति थी, महिला राष्ट्रपति थी। अच्छा, पहले राष्ट्रपति कौन थे? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, राजेंद्र प्रसाद थे पहले राष्ट्रपति, ठीक है। आगे ध्यान दीजिए, राष्ट्रपति को निम्नलिखित में से कौन पद और गोपनीयता की शपथ दिलाता है? मतलब यह है, सीधी सी बात है, जैसे देखा होगा पार्लियामेंट में संसद इस जो इस बार अठारहवीं लोकसभा का चुनाव हुआ है, पार्लियामेंट में जो लोग चुन के गए हैं सदस्य के रूप में, जिन्हें मंत्री या सांसद कहा जाता है, उनको सब, वो शपथ लेते हैं। उसी तरीके से राष्ट्रपति भी शपथ लेता है, लेकिन राष्ट्रपति किसके समक्ष शपथ लेता है? ये जो सांसद वगैरह हैं ये प्रोटेम स्पीकर के समक्ष शपथ लेते हैं, बट जो राष्ट्रपति जी हैं वो किसके समक्ष शपथ लेते हैं, कौन उन्हें शपथ दिलाता है, ये पूछा गया है। तो ध्यान ध्यान रखना, जो सुप्रीम कोर्ट का सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश होता है, जो सीजे सीजेआई होता है, सीजेआई इसे कहते हैं chief justice of India. Chief justice of India ही क्या करता है मित्र, ये भारत के राष्ट्रपति को क्या दिलाते हैं, पद और गोपनीयता की शपथ लेते हैं, पद और गोपनीयता की शपथ लेते हैं। ध्यान रखना, राष्ट्रपति किस पद की शपथ लेते हैं? पद और गोपनीयता की शपथ लेते हैं। लेकिन जो अन्य लोग हैं वो संविधान की शपथ लेते हैं। कौन शपथ दिलाता है? सीजेआई, मतलब चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया दिलाता है। इस समय कौन है? शायद इक्यावनवें नंबर के हैं या पचासवें नंबर के होंगे, इतना क्लियर नहीं है, याद ठीक से नहीं रहा है। D Y Chandrachud, D Y Chandrachud है। कौन है मित्र? D Y Chandrachud CJI of India है। ठीक है, आप लोग याद रखना, ए ऑप्शन इसका बिल्कुल राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रपति संविधान के किस अनुच्छेद के तहत भारत के मुख्य न्यायाधीश के समक्ष शपथ ग्रहण, शपथ लेता है? मतलब यह है, जो राष्ट्रपति शपथ लेते हैं सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश समक्ष, इसका वर्णन भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत किया जाता है, यह पूछा गया है। तो आर्टिकल अनुच्छेद साठ के तहत होता है। देखो क्वेश्चन, अ, बोर्ड भी बड़ा घुमा के पूछता है यार। कुछ लोग तो ऐसे होते हैं उसे पढ़ने में ही फिफ्टी परसेंट आउट हो जाते हैं, कुछ लोग सम-, अ, बीस परसेंट उसे समझने में आउट हो जाते हैं, तो स-, अस्सी परसेंट लोग ऐसे ही गायब हो जाते हैं। अगर यही क्वेश्चन बोर्ड डायरेक्ट सीधे सीधे पूछ ले तो मैं जानता हूं कि, अ, अधिकांश लोग सही कराएंगे। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर कौन सा है? साठ सही है। साठ के तहत राष्ट्रपति क्या करते हैं? शपथ लेते हैं। या पूछा वैसे पूछा जाए कि राष्ट्रपति का शपथ का वर्णन भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत है, तो बताना साठ के तहत। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, मुख्य न्यायाधीश की अनुपस्थिति में, मुख्य न्यायाधीश की अनुपस्थिति में राष्ट्रपति किसके शपथ, शपथ, शपथ लेगा? मान के चलिए, मान के चलिए भारत में जब चुनाव हुआ है, नए राष्ट्रपति चुने गए हैं और उस समय सीजेआई ऑफ इंडिया नहीं है, मतलब सीजेआई नहीं है, भारत का राष्ट्रपति, वो भारत का मुख्य न्यायाधीश इसमें कोई है ही नहीं, तो शपथ वो किसके समक्ष लेंगे ये पूछा गया है। तो ऐसी कंडीशन में क्या किया जाएगा? सर्वोच्च न्यायालय में जो वरिष्ठ न्यायाधीश होगा, कौन? सर्वोच्च न्यायालय में जो वरीयता के आधार पर कौन होगा? वरिष्ठ जज होगा, न्यायाधीश होगा, उसके समक्ष राष्ट्रपति क्या लेंगे? शपथ ग्रहण करेंगे पद और गोपनीयता की। ठीक है मित्र, इन बातों को, पद और गोपनीयता को भी आप लोग याद रखेंगे। इसके लिए सर्वोच्च न्यायालय के वरिष्ठ न्यायाधीश डी ऑप्शन की ओर जाएंगे। ठीक है, इस क्वेश्चन का डी बिल्कुल राइट आंसर है। आगे ध्यान दीजिए मित्र, लेकिन सेशन को आप लोग शेयर नहीं कर रहे, सेशन अच्छा लग रहा हो तो लाइक जरूर करिएगा, और सेशन पे नए हो तो ये मैं रिक्वेस्ट करता हूं आपसे हाथ जोड़ करके कि सेशन को सबसे पहले सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि आप मुझसे जुड़े रहेंगे तो आपको हंड्रेड परसेंट आपकी मंजिल तक पहुंचा दूंगा, ये मेरा वादा है। मैं दावे के साथ फिर भी कह रहा हूं, आपकी मंजिल तक पहुंचा दूंगा मैं।
जो आपने टारगेट अचीव किया है कि हाँ मुझे इस रैंक का अधिकारी बनना है, पुलिस में सिलेक्शन लेना है, समीक्षा अधिकारी बनना है, एसएससी, एमटीएस, सीजीएल के थ्रू एक अच्छा रैंक का अधिकारी बनना है, मेरा दावा है, मुझसे जुड़ जाइए। आपको जीएस में, करंट अफेयर में कोई किसी प्रकार की दिक्कत नहीं आएगी, ये मेरा दावा है मित्र। तो ध्यान रखना, यदि राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति दोनों देश से बाहर हों तो इस स्थिति में उनके कार्य कार्यभार को कौन ग्रहण करता है। मतलब सीधी बात यह है कि राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति, आपको पता है जब राष्ट्रपति देश से बाहर होते हैं तो ऐसी कंडीशन में जो उपराष्ट्रपति होते हैं वो क्या करते हैं, वह राष्ट्रपति का पद ग्रहण करके उनके कार्यभार संभाल लेते हैं। और जब कार्यभार संभालते हैं तो उनको उस समय जो वेतन भत्ते हैं वो उपराष्ट्रपति के नहीं मिलते, राष्ट्रपति के मिलते हैं, उपराष्ट्रपति, ठीक है। लेकिन जब ये दोनों बाहर होते हैं, राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों बाहर होते हैं, विदेश में होते हैं कहीं पर भी, या एक्स वाई जेड कोई घटना घट जाती है, दोनों नहीं रहते हैं, तो ऐसी कंडीशन में इनका पद कौन संभालता है? तो ध्यान रखना, इनका पद है वह सर्वोच्च न्यायालय का जो मुख्य न्यायाधीश होता है, जो सीजीआई होता है, वो संभालता है मेरे भाई। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर कौन सा है? तो बता सकते हैं सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश। मैं जानता हूं आपकी समझ में आ रहा होगा। सी इसका बिल्कुल राइट आंसर है, सी इसका बिल्कुल राइट आंसर है, C it is right answer. अगला क्वेश्चन है, किस अनुच्छेद के अनुसार भारत में एक राष्ट्रपति होगा? मैं आपको बता चुका हूं आर्टिकल बावन, बावन के तहत क्या होगा, एक राष्ट्रपति होगा। आगे ध्यान दीजिए। अगला है, भारत का राष्ट्रपति अपना त्याग पत्र, न्याय पत्र नहीं है, मतलब ये त्याग पत्र है, थोड़ी टाइपिस्ट मिस्टेक हो गई है, त्याग पत्र है, त्याग पत्र। पूछा यह गया है, राष्ट्रपति मन में उनके लग रहा है कि नहीं मुझे बहुत समय हो गया, अब मैं बुढ़ा भी हो गया हूं, तो मुझे त्यागपत्र दे देना चाहिए, अब मुझे मतलब अपने आ, बिल्कुल संन्यास जीवन जीना चाहिए, तो वो अपना त्यागपत्र दे सकते हैं। इस प्रकार की व्यवस्था हमारे संविधान में की गई है। लेकिन देंगे किसको? तो ध्यान रखना उपराष्ट्रपति को देंगे। किसको? उपराष्ट्रपति को देंगे। ये दो व्यक्ति ऐसे हैं, अगर राष्ट्रपति त्यागपत्र किसको देता है? उपराष्ट्रपति, और उपराष्ट्रपति त्यागपत्र किसको देता है? तो राष्ट्रपति को देता है। ये दोनों एक दूसरे को त्यागपत्र देते हैं, एक दूसरे को त्यागपत्र देते हैं, इस बात से ध्यान रखना। आगे ध्यान दीजिए। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रपति के त्यागपत्र की सूचना उपराष्ट्रपति किसको देता है? अगर राष्ट्रपति त्यागपत्र देना चाहें तो इसकी सूचना जो उपराष्ट्रपति होता है वो किसको देता है? तो इसके लिए लोकसभा में जो लोकसभा अध्यक्ष होता है, जो स्पीकर होता है, उसको देता है, लोकसभा अध्यक्ष को। किसको देता है? लोकसभा अध्यक्ष को। ध्यान रखना, प्रधानमंत्री को नहीं देता है, गलत मत कर देना, और ना ही सीजेआई को देता है, और ना भारत के महान्यायवादी को देता है। किसको देता, देता है? लोकसभा अध्यक्ष को देता है मेरे भाई।
अगला है, एक ही समय में यदि राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति दोनों पद से, ये तो मैंने बता ही दिया इस क्वेश्चन को। अगला है, यदि मृत्यु, त्यागपत्र अथवा, अथवा हटाए जाने की स्थिति में भारत के राष्ट्रपति का पद रिक्त हो जाए तो उस पद का कार्यभार कौन संभालता है? तो मैंने जस्ट आपको बताया था, उपराष्ट्रपति जी संभालते हैं। कौन संभालते हैं? उपराष्ट्रपति जी संभालते हैं। आप लोग याद रख सकते हैं, बीस का बिल्कुल राइट आंसर है। आगे ध्यान दीजिएगा, जब राष्ट्रपति जब राष्ट्रपति मृत्यु या त्यागपत्र या पदच्युत या अन्य कारणों से अपने कर्तव्यों को निभा नहीं सकते हैं तो उपराष्ट्रपति कितने समय तक राष्ट्रपति के पद पर बना रहेगा, यह पूछा गया है। यह पूछा गया है। मतलब नए राष्ट्रपति का चुनाव है वो कितने महीने या कितने दिन के अंदर हो जाना चाहिए, यह पूछा गया है। और जो उपराष्ट्रपति है वो अपने पद पर कब, मतलब राष्ट्रपति के पद पर कब तक बने रहेंगे। तीन फैक्ट निकलते हैं, तो ध्यान रखना छह माह तक। कितना? छह माह तक राष्ट्र उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के पद पर रहेंगे और छह माह के अंदर ही क्या हो जाना है, राष्ट्रपति का क्या हो जाएगा, चुनाव हो जाएगा, नए राष्ट्रपति चुनकर के आ जाएंगे छह माह के अंदर। ठीक है, फैक्ट अच्छा है बच्चा, याद जरूर कर लेना। निम्नलिखित में से कौन से राष्ट्रपति पूर्व में केंद्रीय गृह मंत्री थे, होम मिनिस्टर थे? मतलब ऐसे व्यक्ति जो पूर्व में गृह मंत्री रहे और बाद में राष्ट्रपति चुने गए, ये बात है सीधी सी। तो इनका नाम डॉक्टर ज्ञान सिंह, ज्ञान जैली सिंह थे, ज्ञानी जैल सिंह थे। कौन थे? डॉक्टर ज्ञानी जैल सिंह थे, जो पहले कौन थे? गृह मंत्री थे, गृह मंत्री थे, उसके बाद राष्ट्रपति चुने गए। इस बात को ध्यान रखना, इस बात को ध्यान रखना। अगला, भारत के राष्ट्रपति निर्वाचित होने से पूर्व निम्न में से कौन उपराष्ट्रपति नहीं रहे? नहीं रहे तो यही थे आपके ज्ञानी जैल सिंह। ज्ञानी जैल सिंह गृह मंत्री थे, उपराष्ट्रपति नहीं थे। ठीक है, आगे ध्यान रखना, भारत के चौथे राष्ट्रपति कौन थे? तो चौथे राष्ट्रपति वीवी गिरी थे। कौन थे? वीवी गिरी थे, आप लोग याद रखना। एक बात आपसे कहूंगा, मेरा टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, Aim Education Safar के नाम से है, वहां आपको इसकी पीडीएफ दे दूंगा और भारत के जितने भी अब तक राष्ट्रपति हुए उनका क्रम वाइज क्रम फोटो सहित आपको दे दूंगा, जो आपके दिमाग में बिल्कुल छप जाएगा भाई। आगे ध्यान रखना, ये कौन से थे? चौथे नंबर के राष्ट्रपति कौन थे? वीवी गिरी थे। अगला है, सबसे लंबे समय तक भारत के राष्ट्रपति कौन रहे हैं? तो सबसे लंबे समय तक भारत के राष्ट्रपति वही रहे हैं जो पहले नंबर के राष्ट्रपति थे, डॉक्टर राजेंद्र, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी रहे हैं। अगला है, भारत, भारत का राष्ट्रपति चुने जाने वाले पहले गैर कांग्रेसी कौन थे? ये क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है, ये क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है। तो गैर उम्मीद, गैर कांग्रेसी उम्मीदवार कौन थे? तो बताइए, वीवी गिरी थे। कौन थे? वीवी गिरी थे। ये ऑप्शन इनका बिल्कुल सही है। अगला है, सर्वसम्मत से चुने जाने वाले एकमात्र राष्ट्रपति कौन थे? मतलब बिल्कुल चुन दिया, कोई किसी प्रकार की मतलब सिस्टम नहीं अपनाया गया कि वो सीधे सीधे चुन लेंगे, हाँ यही हमारे राष्ट्रपति हैं। तो ध्यान रखना वो कौन थे? तो नीलम संजीव रेड्डी थी मेरे भाई। कौन? नीलम संजीव रेड्डी थे, इन्हें सर्वसम्मत से चुना गया था।
सर्वसम्मति से चुना गया था, आप लोग याद रख सकते हैं। अगला है, निम्नलिखित में से कौन भारत के राष्ट्रपति नहीं रहे हैं? नहीं रहे हैं तो ध्यान रखना, ज्ञान सिंह जैली भी रहे, डॉक्टर जाकिर हुसैन भी रहे, डॉक्टर एस राधाकृष्णन भी रहे, लेकिन सी राजागोपाली नहीं रहे। सी राजागोपाली नहीं रहे, इन्हें राजा जी के नाम से, उपनाम से जाना जाता है, राजा जी। और इन्हीं के नाम पर मित्र उत्तराखंड में एक नेशनल पार्क है, उसके बारे में आप बताएंगे किस जिले में है। राज ये सी, सी राजा गोपालाचारी हैं, ये उपराष्ट्रपति नहीं रहे। ये कौन थे? तो भारत सक, बता सकते हैं, भारत स्वतंत्र भारत के, भारत के पहले भारतीय कौन थे? वायसराय थे। ठीक है, कौन थे? वायसराय थे मित्र, और अंतिम भी थे। अगला, स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? स्वतंत्र भारत के पहले राष्ट्रपति कौन थे? तो ध्यान रखना वही थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। बी ऑप्शन की ओर जाएंगे। आगे ध्यान दीजिए, निम्नलिखित में से कौन लगातार दो बार राष्ट्रपति चुने गए? तो राजेंद्र प्रसाद जी लगातार दो बार राष्ट्रपति चुने गए, ए ऑप्शन की ओर जाएंगे। आगे ध्यान दीजिए, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति के पद के लिए पुनर्निर्वाचन की योग्यता निर्धारित करता है? मतलब राष्ट्रपति पुनः मतलब चुन करके आ सकते हैं। इसका वर्णन भारतीय संविधान के किस आर्टिकल में है? तो ध्यान रखना अनुच्छेद सेवन फिफ्टी सेवन में, किसमें? फिफ्टी सेवन में है मित्र, आप लोग याद रखना। आगे ध्यान दीजिए, भारत के किस राष्ट्रपति की मृत्यु उनके कार्यकाल के दौरान हो गई थी? मतलब पद पे थे लेकिन उनकी क्या हो गई? मृत्यु हो गई। क्या हो गई? मृत्यु हो गई थी। तो इनका नाम क्या था मित्र? तो डॉक्टर जाकिर हुसैन थे। डॉक्टर जाकिर हुसैन राष्ट्रपति थे जिनकी मृत्यु कैसे हुई थी? उनके पद पे रहते हुए हो गई थी। डॉक्टर जाकिर हुसैन, आप लोग याद रख सकते हैं। पूछा गया है निम्नलिखित में से किसकी नियुक्ति भारत का राष्ट्रपति करता है? राष्ट्रपति किस किन की नियुक्ति करता है ये पूछा गया है। तो भारत में जो महान्यायवादी होता है, अटॉर्नी जनरल होता है, और आप मुझे बताएंगे कि अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया इस समय कौन है, ठीक है। और भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, इसे कैग कहते हैं। इसे क्या कहा जाता है? CAG, controller and auditor general कहते हैं इसे, ठीक है। इसकी नियुक्ति भी राष्ट्रपति करता है और भारत का महान्यायाधीश महान्यायवादी की नियुक्ति भी करता है, और एक राज्य का राज्यपाल की नियुक्ति भी कौन करता है? राष्ट्रपति करता है। इसलिए डी ऑप्शन की ओर जाएंगे, डी ऑप्शन की ओर जाएंगे। डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर है, ठीक है। अच्छा, कैग कौन है आप इस समय ये बताएं, कैग कौन है? नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक कौन है? तो ध्यान रखना गिरीश, क्या नाम है? गिरीश, गिरीश चंद्र मुर्मू, कौन है इस समय? कैग है, ध्यान रखना मित्र। गिरीश चंद्र मुर्मू इस समय कौन है? नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक है, ठीक है, आप लोग याद रख सकते हो। आगे ध्यान दीजिए, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति को उच्चतम न्यायालय से परामर्श करने की शक्ति प्रदान करता है? ऐसा कौन सा अनुच्छेद है भारतीय संविधान का जो यह उनको यह अधिकार देता है कि राष्ट्रपति को अगर जरूरत पड़े किसी कानूनी विषय पर तो वो सर्वोच्च न्यायालय के जो मुख्य न्यायाधीश होते हैं या सर्वोच्च न्यायालय है उनसे क्या कर सकते हैं, विचार विमर्श करते हैं, उस पर सलाह ले सकते हैं वैधानिक रूप से, जो विधिक सलाह ले सकते हैं। ध्यान रखना 143 है, कौन सा आर्टिकल 143 के तहत क्या कर सकते हैं, राष्ट्रपति उससे सलाह ले सकते हैं सर्वोच्च न्यायालय से। अगला, संसद के अधिवेशन को कौन बुलाता है? यहां पर कुछ बातें ध्यान रखिए, कुछ अलग फैक्ट है। संसद, संसद के अधिवेशन को कौन बुलाता है? इस बुलाने का जो कार्य है, इस बुलाने का कार्य है वो राष्ट्रपति का है। किसका है? राष्ट्रपति का है। अगर संसद में किसी भी विधेयक को लेकर के, किसी मत को लेकर के लोकसभा और राज्यसभा में क्या हो जाता है, मतभेद हो जाता है, तो संयुक्त बैठक का वर्णन है। किसका? संयुक्त बैठक या अधिवेशन, इसे अधिवेशन भी कहते हैं, अधिवेशन, संयुक्त अधिवेशन का वर्णन है। और संयुक्त अधिवेशन का मित्र जो वर्णन दिया गया है वो भारतीय संविधान के अनुच्छेद 108 के तहत है। किसके तहत है? तो बताएंगे अनुच्छेद 108 के तहत है भाई, बिल्कुल सही बताएंगे, 108 के तहत है संयुक्त बैठक, मतलब लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त बैठक का वर्णन किसमें? 108 में। और आप ये बताएंगे बुलाता कौन है, तो राष्ट्रपति जी बुलाते हैं। लेकिन इस संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? अध्यक्षता कौन करता है? तो बताएंगे स्पीकर करता है। कौन करता है? स्पीकर, मतलब लोकसभा अध्यक्ष करता है मेरे भाई। कौन करता है? लोकसभा अध्यक्ष करते है, करता है, आप लोग याद रखना। लेकिन फिर आप, फिर आप, फिर आपसे रिक्वेस्ट कहूंगा मैं कि आप सेशन को सबसे पहले सब्सक्राइब जरूर कर लेना मेरे भाई, और कम से कम 5 दोस्तों के साथ जरूर शेयर करते हैं, मेरी रिक्वेस्ट है आपसे। जब मैं आपके लिए इतनी शिद्दत से मेहनत कर रहा हूं तो आपके लिए रिक्वेस्ट भी कर रहा हूं, हाथ भी जोड़ रहा हूं, तो आपका तो ये दायित्व बनता है कि देखो कोई हमारे लिए इतनी मेहनत कर रहा है, ऐसी गर्मियों में आपके लिए इतनी मेहनत कर रहा हूं, इस कमरे में कोई एसी वेसी नहीं कि वो लाइट ही लाइट है। इसलिए मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूं इस सेशन को कम से कम सब्सक्राइब कर लीजिए और 5 दोस्तों के साथ जरूर शेयर कर दीजिएगा। आगे ध्यान दीजिए, भारत के राष्ट्रपति ने आर्थिक संकट की घोषणा कब की थी, यह पूछा गया है। जो भारत के राष्ट्रपति हैं मित्र, उन्होंने आर्थिक संकट, पहले नंबर में आपको बता, बताना चाहता हूं, भारत में 3 प्रकार के आपातकाल की घोषणा की जाती है। सबसे पहले होता है राष्ट्रपति शासन। भारत में 3 प्रकार का आपातकाल है। कितने प्रकार का है? 3 प्रकार का आपातकाल का वर्णन है।
आपातकाल का वर्णन तीन प्रकार का, ठीक है। और कौन कौन से प्रकार का है, तो सबसे पहले देखिए राष्ट्रपति शासन, राष्ट्रपति शासन, ठीक है। दूसरा इसका जो वर्णन राष्ट्रपति शासन का वर्णन है मित्र ध्यान रखना, वह भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद है तीन सौ बावन उसमें वर्णन किया गया है, ठीक है। उसके बाद राष्ट्रीय आपात, दूसरा राष्ट्रीय आपात, राष्ट्रीय आपातकाल का वर्णन है, आपातकाल, इसका जो वर्णन है वो आर्टिकल तीन सौ छप्पन में है। लेकिन जो तीसरा प्रकार है इसे आर्थिक आपातकाल कहा जाता है, आर्थिक आपातकाल कहा जाता है। इसका वर्णन है मित्र वो भारतीय संविधान का अनुच्छेद तीन सौ साठ में है। किसमें है? तीन सौ साठ में। पूछा गया है, अगर ये फैक्ट इस तरीके से भी आ सकता है, क्या राष्ट्रपति ने अब तक स्वतंत्र भारत से लेकर के अब तक वर्तमान तक आर्टिकल तीन सौ साठ का प्रयोग किया है या नहीं, तो आप तुरंत मना कर देंगे आर्टिकल तीन सौ साठ का प्रयोग भारत में अभी तक नहीं किया गया। भारत में अभी तक आर्थिक जो आर्थिक आपातकाल है अभी तक इसकी किसी प्रकार की घोषणा नहीं की गई है। हालांकि दो हज़ार तेईस, दो हज़ार बाईस और तेईस में हमारा जो पड़ोसी मुल्क है श्रीलंका, उसमें आर्थिक आपातकाल की घोषणा की गई थी। तो इनको बात आप लोग याद रखेंगे, आर्थिक संकट की घोषणा कब हुई थी, तो कभी नहीं की है मित्र। इस क्वेश्चन का डी बिल्कुल राइट आंसर है, डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर है, ठीक है। और भारत में जो आपातकालीन जो व्यवस्था है वो जर्मनी के संविधान से ली है। कहां से? जर्मनी के संविधान से ली गई है, इस बात को भी ध्यान रखें। अगला है, विदेशों को भेजे जाने वाले विभिन्न संसदीय प्रतिनिधित्वों के लिए व्यक्तियों का नामांकन निम्नलिखित में से कौन करता है? मतलब कौन व्यक्ति बाहर जाएगा, जो पार्लियामेंट है उसमें से कौन सा व्यक्ति बाहर जाएगा, प्रधानमंत्री जाएंगे या नहीं जाएंगे। अगर प्रधान राष्ट्रपति जी ने मना कर दिया प्रधानमंत्री बाहर नहीं जाएंगे, तो उनका नाम हटा दिया तो प्रधानमंत्री बाहर नहीं जाएंगे, ये इतना राइट है इनको। तो इस बात का निर्णय कौन करता है? राष्ट्रपति जी करते हैं, ठीक है। सी ऑप्शन की ओर जाएंगे। अगला है, भारत के निम्नलिखित में से किस मुख्य न्यायाधीश ने कुछ समय तक भारत के राष्ट्रपति के रूप में कार्य किया? Very very important, very very important question है, ध्यान रखना। जो न्यायमूर्ति एम हिमायतुल्लाह थे, ये पहले ऐसे व्यक्ति थे जो न्यायाधीश होकर के राष्ट्रपति पद उन्होंने ग्रहण किया था। ए ऑप्शन की ओर जाएंगे, न्यायमूर्ति एम हिमायतुल्लाह। और जाकिर हुसैन कौन थे? जो पद पर रहते हुए उनकी क्या हो गई थी? मौत हो गई थी।
निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रपति का कार्य नहीं है, यह पूछा गया है। राष्ट्रपति का कौन सा कार्य नहीं है? तो ध्यान रखना, लोकसभा का सत्र बनाना राष्ट्रपति का कार्य है, लोकसभा का विघटन करना भी राष्ट्रपति का कार्य है, लोकसभा का सत्रावन करना ये भी राष्ट्रपति का कार्य है, किसी भी सत्र के अंतर्गत लोकसभा की बैठक को आहूत करना ये नहीं है मेरे भाई। डी इसका बिल्कुल राइट आंसर, हालांकि लिखा हुआ है डी इसका बिल्कुल राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है, विदेशी देशों के सभी राजदूतों को का कमिश्नरों का प्रत्यय पत्र किसके द्वारा प्राप्त किया जाता है? तो ध्यान रखना, जितने विदेशी कार्य होते हैं सब राष्ट्रपति के नाम पर होते हैं, इसलिए सी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, राष्ट्रपति किस विधेयक को पुनर्विचार के लिए नहीं लौटा सकता? नहीं लौटा सकता। तो आर्टिकल आपने सुना होगा अनुच्छेद 112, अनुच्छेद 112 में धन विधेयक का, धन विधेयक का वर्णन किया गया। किसका भाई? धन विधेयक का वर्णन किया गया है। और धन कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं है, इसका निर्णय कौन करता है? तो बताइए, लोकसभा अध्यक्ष करता है। धन विधेयक का निर्णय कौन करता है? निर्णय कौन करता है? तो बताइए, लोकसभा अध्यक्ष करता है, लोकसभा अध्यक्ष करता है, स्पीकर करता है। मित्र ध्यान, ध्यान रखना। पूछा क्या गया है कि पुनर्विचार के लिए नहीं लौटा सकता, तो राष्ट्रपति जी एक बार अगर धन विधेयक उनके पास आ गया साइन करने के लिए, तो राष्ट्रपति जी को अल्लाह साइन करने पड़ेंगे, इस बात को ध्यान रखना। अगर स्पीकर ने यह कह दिया, लोकसभा अध्यक्ष ने, कि राष्ट्रपति जी ये धन विधेयक है, इसको आप वापस नहीं कर सकते, तो राष्ट्रपति जी को सिग्नेचर करने पड़ेंगे उस पर, इस बात को ध्यान रखना। और इसका वर्णन किसमें किया गया है? तो अनुच्छेद 112 में किया गया है। आगे ध्यान रखना, यदि राष्ट्रपति द्वारा किसी विधेयक को पुनर्विचार के लिए लौटा जाता है तो वह किस वीटो का प्रयोग करता है? तो ध्यान रखना, एक बात आपसे कहूंगा, भारतीय संविधान का एक संशोधन है, बयालीसवां संविधान संशोधन, बयालीसवां संविधान संशोधन, संविधान संशोधन, जिसे 42 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट कहते हैं, जो 1976 में हुआ था, 1976 में हुआ था। इससे पहले क्या था, यदि कोई विधेयक राष्ट्रपति के पास आता है केवल धन विधेयक को छोड़ करके, तो राष्ट्रपति उस पर पहली बार में सिग्नेचर कर देते। लेकिन बयालीसवें संविधान संशोधन, जिसे लघु संविधान की संज्ञा दी जाती है इन संशोधन को, इसे मिनी कॉन्स्टिट्यूशन कहा जाता है लघु संविधान को, बयालीसवें संविधान संशोधन को। और इसे जो बयालीसवां संविधान संशोधन है भाई, इसमें पहले यह वर्णन किया गया था कि राष्ट्रपति के पास कोई विधेयक आता है उसे तुरंत सिग्नेचर करेंगे, लेकिन राष्ट्रपति को यह शक्ति इस विधेयक ने इस संशोधन ने दे दी कि वो चाहें तो किसी भी विधेयक को, केवल धन विधेयक को छोड़ करके, पार्लियामेंट में विचार विमर्श के लिए पुनः भेज सकते हैं, पुनः भेज सकते हैं। इस बयालीसवें संविधान संशोधन ने राष्ट्रपति को यह शक्ति दे दी मित्र, ठीक है, लेकिन धन विधेयक को नहीं लौटा सकते। अच्छा, बयालीसवां संविधान, इसे लघु संविधान कहते हैं, ध्यान रखना, लघु संविधान भी कहते हैं।
अगर पूछा जाए किस समिति की सिफारिश पर आया गया था, ये कौन सी समिति की सिफारिश पर लाया गया था, तो ध्यान रखना यह जो लब, जो बयालीसवां संविधान संशोधन है उन्नीस सौ छिहत्तर का, यह स्वर्ण सिंह, स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर आया था, ठीक है। और स्वर्ण सिंह समिति द्वारा ही आपके जो मूल कर्तव्य हैं, मूल कर्तव्य हैं वो जोड़ी गई थी, ठीक है। कब जोड़े गए थे? उन्नीस सौ छिहत्तर में, बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा। इनकी संख्या कितनी है वर्तमान समय में? ग्यारह है, ठीक है। तो ध्यान रखना, पूछा क्या गया है, तो ऐसे विधेयक को पुनर्विचार के लिए लौटा जाता है तो उस विधेयक वह, तो वह किस वीटो का प्रयोग करता है, तो निलंबनकारी वीटो, अंग्रेजी में बोले तो सस्पेंशन वीटो, कौन सा? सस्पेंशन वीटो, हिंदी में निलंबनकारी वीटो वो कहलाता है भाई। आशा करता हूं ये बात समझ में आ चुकी होगी। फिर कहूंगा पीडीएफ चाहिए तो Aim Education Safar मेरा टेलीग्राम है, उसे ज्वाइन कर लीजिए, वहां इसकी पीडीएफ मिल जाएगी आपको, वहां पर स्टडी संबंधी बहुत कुछ मैटर देखने के लिए मिल जाएगा मेरे भाई। आगे ध्यान दीजिए और शेयर जरूर करिएगा, शेयर करेंगे और लाइक कर देंगे तो आपको लाइक करने से आपके जो फिंगरप्रिंट हैं वो क्लियर हो जाएंगे, वो साफ हो जाएंगे। आगे ध्यान दीजिए, राष्ट्रपति निम्न में से किस सूची के विषय पर अध्यादेश जारी कर सकता है, ये पूछा गया है। राष्ट्रपति जी हैं वो ऐसी कौन सी सूची है जिसके आधार पर क्या कर सकता है, वो अध्यादेश जारी कर सकता है, अध्यादेश जारी कर सकता है। तो अध्यादेश जो जारी करने की शक्ति है वो अनुच्छेद एक सौ तेईस के तहत है लल्ला, याद रखना मेरे भाई, किसके तहत है? एक सौ तेईस के तहत राष्ट्रपति अध्यादेश जारी करता है। बट पूछा क्या गया है कि किस सूची, सूची कितनी है तो बता देना, सूची कितनी है, तीन सूचियां हैं। सूची कितनी है? तीन सूची है। सबसे पहले कौन सी सूची है तो बता सकते हैं, समवर्ती सूची, सॉरी संघ सूची है, संघ सूची है। और संघ सूची में हंड्रेड विषय हैं। कितने विषय हैं? हंड्रेड विषय हैं। उसके बाद राज्य सूची है, राज्य सूची है। दूसरे नंबर पर कौन सी है तो बता सकते हैं राज्य सूची है। और राज्य सूची में कितने विषय हैं तो बता सकते हैं पैंसठ विषय हैं, पैंसठ विषय हैं। उसके बाद तीसरे नंबर सूची कौन सी है तो बताइए समवर्ती सूची है, समवर्ती सूची है तीसरे नंबर की। इसमें कितने विषय हैं तो बताइए बावन विषय हैं। कितने? बावन विषय हैं मेरे भाई, ठीक है। और समवर्ती सूची कहां से ली गई है, किस देश के संविधान से ली गई है तो ऑस्ट्रेलिया के संविधान से ली गई है, ऑस्ट्रेलिया के संविधान से ली गई है, आप लोग याद रखना। इसमें और बावन विषय हैं। अच्छा आपको ये बताइए, शिक्षा है, एजुकेशन है, वो किस सूची का विषय है? संघ सूची का, राज्य सूची का, समवर्ती सूची का? तो आप लोग याद रखना जो सम, जो शिक्षा है वो किसका? समवर्ती सूची का विषय है, जो शिक्षा है, जो एजुकेशन है। अच्छा जो वन होते हैं वो किस सूची का विषय है? तो वन भी मित्र, वन भी समवर्ती सूची का विषय है। पहले क्या होते थे, ये राज्य सूची का विषय हुआ करते थे, लेकिन बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में होता है तो उसके तहत इसे समवर्ती सूची में शामिल कर लिया जाता है। अब क्वेश्चन पे हम लोग आ जाते हैं। पूछा यह गया था आपसे कि राष्ट्रपति जी होते हैं वो निम्न में से किस सूची के विषय पर अध्यादेश जारी कर सकते हैं, तो बताइए। सबसे पहले संघ सूची और समवर्ती सूची। संघ सूची के विषयों पर मतलब हंड्रेड विषयों पर, और समवर्ती सूची के विषयों पर मतलब बावन विषयों पर, टोटल एक सौ बावन विषयों पर क्या कर सकते हैं, अध्यादेश जारी कर सकते हैं मेरे भाई, आप लोग याद रख सकते हैं। इसलिए इस क्वेश्चन का डी बिल्कुल राइट आंसर है, डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर है, आप लोग याद रख सकते हैं सब बातों को। आगे ध्यान दीजिए, पूछा गया राष्ट्रपति किस सूची के विषयों पर अध्यादेश जारी कर सकते हैं, बता दिया मैंने, नहीं कर सकते। देखो यहां पर नहीं शब्द लगा हुआ है, आप भी मेरी तरह से तरह गलती मत कर बैठना, नहीं शब्द लगाया हुआ है तो राज्य सूची के विषयों पर क्या नहीं कर सकते, वो अध्यादेश जारी नहीं कर सकते हैं, अध्यादेश जारी नहीं कर सकते हैं। सी इसका बिल्कुल राइट आंसर है। आगे क्वेश्चन दिया हुआ है, निम्नलिखित में से किस परिस्थितियों में राष्ट्रपति अध्यादेश जारी नहीं कर सकते? कौन सी परिस्थिति होती है जिसमें राष्ट्रपति अध्यादेश जारी नहीं कर सकते? तो ध्यान रखना, जब दोनों सत्र चल रही हों तो राष्ट्रपति क्या नहीं कर सकते, अध्यादेश जारी नहीं कर सकते, जब दोनों सत्र चल रहे हों, ठीक है। आगे ध्यान रख दीजिए, जब कोई विधेयक संसद द्वारा पारित हो जाता है तो राष्ट्रपति को अधिकार है कि वह उसे क्या कर सकता है, बताइए क्या कर सकता है, पुनर्विचार के लिए वापस भेज सकता है। पुनर्विचार के लिए क्या कर सकता है, वापस भेज सकता है। आगे क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रपति संसद के दोनों सदनों का प्रथम सत्र के प्रारंभ में कब संबोधित करते हैं? लेकिन वो जब करते हैं मेरे भाई, प्रतिवर्ष करते हैं। और जो लोकसभा का चुनाव हो जाता है, किसका, लोकसभा का चुनाव हो जाता है प्रत्येक आम चुनाव के बाद करते हैं, इसलिए इसका सी बिल्कुल राइट आंसर है, सी इसका बिल्कुल राइट आंसर है। अगला दिया हुआ है, संविधान के अनुच्छेद 124 के अंतर्गत राष्ट्रपति निम्नलिखित में से क्या कर सकता है, राष्ट्रपति निम्न में से क्या कर सकते हैं? तो ध्यान दीजिए, या सर्वोच्च न्यायालय से परामर्श कर सकते हैं। आर्टिकल 124 के तहत क्या राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय से क्या कर सकते हैं, परामर्श कर सकते हैं, इस बात का ध्यान रखना। आगे दिया हुआ है, किसी मृत्युदंड पाए अपराधी को क्षमादान करने की शक्ति निम्न में से किसके पास है? तो ध्यान रखना, ये राष्ट्रपति के पास है, केवल राष्ट्रपति के पास है, राज्यपाल के पास नहीं है मित्र, ध्यान रखना, ठीक है, केवल राष्ट्रपति के पास है। अगला, अपराध अप्रत्याशित व्ययों की पूर्ति के लिए निम्न में से कौन भारत की आकस्मिक निधि से धन निकाल सकता है? तो ध्यान रखना, ये कौन कर सकते हैं, भारत के राष्ट्रपति कर सकते हैं। भारत के राष्ट्रपति जो आकस्मिक निधि होती है उससे क्या कर सकते हैं, धन निकाल सकते हैं। हम लोग सी ऑप्शन की ओर जाएंगे, सी ऑप्शन की ओर जाएंगे। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति की अनुपस्थिति में कौन कारोबार ग्रहण करता है? तो सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश करता है, बता चुका हूं आपको। पूछा गया किस संस्तुति के आधार पर भारत का राष्ट्रपति भारत के आकस्मिक निधि से धन को क्या कर सकता है, निकाल सकता है। तो ध्यान रखना, इसके लिए किसी भी स्थिति पर, किसी भी स्थिति पर भारत का राष्ट्रपति क्या कर सकते हैं, आकस्मिक निधि से क्या निकाल सकते हैं, धन निकाल सकते हैं। आगे ध्यान दिया, ध्यान दीजिए, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति संघीय मंत्रिपरिषद की सलाह मानने के लिए बाध्य हैं, यह पूछा गया है। तो आर्टिकल 74 है, अनुच्छेद 74 है, जो राष्ट्रपति क्या है, जो संघीय मंत्रिपरिषद होती है उसकी सलाह उनको माननी ही पड़ेगी 74 के तहत। पूछा गया युद्ध अथवा भारत पर आक्रमण होने की स्थिति में निम्नलिखित में से कौन अंतिम रूप से आक्रमणकारी के विरुद्ध में युद्ध की घोषणा करता है। जैसे मान के चलो भारत और पाकिस्तान के बीच में युद्ध छिड़ जाता है तो पल्लंग से आक्रमण हो रहा है, लेकिन जब तक राष्ट्रपति आदेश नहीं देंगे तब तक हमारी हिंदुस्तान की आर्मी क्या नहीं करेगी, अटैक नहीं करेगी। तो क्या ये राइट किसके पास है, तो राष्ट्रपति जी के पास है, डी ऑप्शन की ओर जाएंगे। अगला क्वेश्चन है, लोकसभा निम्नलिखित में से किसके द्वारा भंग की जाती है? तो पता आपको सब पता है, प्रधानमंत्री की सलाह पर, प्रधानमंत्री के परामर्श पर क्या हो सकता है, राष्ट्रपति जी क्या करते हैं, लोकसभा को क्या कर सकते हैं, भंग कर सकते हैं। आगे दिया हुआ राष्ट्रपति संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत अध्यादेश जारी करते हैं? तो मैंने आपको बताया था अनुच्छेद 123 के तहत, अनुच्छेद 123 के तहत क्या होता है, राष्ट्रपति क्या कर सकते हैं, अध्यादेश जारी कर सकते हैं। राष्ट्रपति किस स्थिति में अध्यादेश जारी कर सकते हैं, ये पूछा। सदन के अधिवेशन न रहने की स्थिति में, सदन के अधिवेशन न रहने की स्थिति में राष्ट्रपति क्या कर सकते हैं, अध्यादेश जारी कर सकते हैं। बस खत्म होने वाला है। राष्ट्रपति द्वारा जारी एक अध्यादेश संसद के सत्र शुरू होने के बाद कितने समय तक जारी रहता है? तो ध्यान रखना है छह सप्ताह तक जारी रहता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग याद रख लेना। जो लोग जुड़े हुए हैं और उनके लिए क्वेश्चन 100% एग्जाम में आने की संभावना है कि राष्ट्रपति द्वारा जारी एक अध्यादेश संसद के सत्र शुरू होने के बाद कितने समय तक जारी रहता है, तो छह सप्ताह तक रहता है। आप छह माह मत लगा देना, छह छह माह लगा देंगे गलत हो जाएगा, छह सप्ताह सही है, छह सप्ताह सही है, ठीक है मित्र, इसका छह सप्ताह बिल्कुल राइट आंसर है। अगला है, भारत के राष्ट्रपति ने जिस एकमात्र मामले में वीटो का अधिकार का प्रयोग किया था वो वो विधेयक कौन सा है? तो डॉक्टर ज्ञान सिंह, डॉक्टर ज्ञान सिंह जैली थे, ज्ञान सिंह जैली थे। इन्होंने क्या किया था, जो डाक विधेयक था, कौन सा डाक विधेयक पर क्या किया था, वीटो का प्रयोग किया था मित्र। तो मित्र ये मेरे 75 75 एमसीक्यू थे जो आप मैंने आपकी मेहनत के लिए तैयार किए थे। आपकी सफलता में एक छोटा सा गिफ्ट मैंने दिया था। यदि आप इनका अध्ययन कर लेंगे ठीक से, एक दो बार इस सेशन को देख लेंगे और पीडीएफ मेरी जो Aim Education Safar जो टेलीग्राम है वहाँ से ज्वाइन ले लेंगे और इसको रिवीजन करते रहेंगे, तो मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि आपको जो मैंने आपको प्रतियोगी परीक्षा बताई कि ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है इन परीक्षाओं के लिए ये सेशन, उनमें आपको एक या दो क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट मिलेगा, मेरा वादा है मित्र, मेरा वादा है। और मैं आपसे फिर एक बार रिक्वेस्ट करूंगा कि इस सेशन को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और भाइयों मानते हो तो पांच दोस्तों का जरूर शेयर करिए, ये मेरी रिक्वेस्ट है। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।